नमस्कार, स्वागत है आपका News29 India में। मैं हूं आपके साथ कविता पांडे। कोरोना महामारी के संकट की घड़ी में इन दिनों कई तरह की खबरें सामने आ रही हैं। आज इंदौर के कमिश्नर कार्यालय पर हिंदू जागरण मंच के कार्यकर्ताओं के द्वारा एक ज्ञापन दिया गया, जिसमें बताया गया कि हिंदू जागरण मंच के एक कार्यकर्ता को कोरोना पॉजिटिव आने के बाद इलाज के लिए एमटीएच हॉस्पिटल में एडमिट किया गया था, लेकिन डॉक्टरों की लापरवाही के चलते उनकी दो दिनों के अंदर ही मौत हो गई, जिसकी जांच की मांग करते हुए ज्ञापन सौंपा गया। इंदौर हिंदू जागरण मंच के कार्यकर्ताओं के द्वारा आज इंदौर के कमिश्नर कार्यालय पर आकर प्रदर्शन करते हुए ज्ञापन दिया गया, जिसमें बताया गया कि हिंदू जागरण मंच के कार्यकर्ता कृष्णा सिंह को 22 जुलाई को इंदौर के एमटीएच हॉस्पिटल में कोरोना पॉजिटिव होने के चलते एडमिट किया गया था, लेकिन 30 घंटे के बाद भी इलाज नहीं किया गया और न ही शाम को कोई उनको देखने आया। तो शाम को अगले दिन उनका कहना था कि उनकी मौत होने की वजह हार्ट फेल हो जाने के कारण हुई, किंतु परिजनों को और हिंदू जागरण मंच के कार्यकर्ताओं को इस बारे में संदेह है कि रिपोर्ट गलत है, उनकी लापरवाही के चलते मौत हुई है और दोषियों के खिलाफ कार्रवाई की जानी चाहिए। Bureau report, news 29 India.
आज हिंदू जागरण मंच मालवा प्रांत और इंदौर विभाग सम्मिलित रूप से यहाँ संभाग आयुक्त को एक ज्ञापन सौंपने आया है, जिसके तहत हमारे एक कार्यकर्ता श्री कृष्णा सिंह जी, जिनकी उम्र 35 वर्ष थी, उनकी आकस्मिक मृत्यु हो गई। एमटीएच हॉस्पिटल के अंदर कोरोना पॉजिटिव होने के कारण उनको भर्ती किया गया था, लेकिन वहाँ घोर लापरवाही के वो शिकार हुए, जिसके तहत डेढ़ दिन बाद उनका इलाज वहाँ पे प्रारंभ किया गया। उनकी हालत बिगड़ती गई। उनके और संगठन के लाख कहने के बावजूद वहाँ पर अस्पताल वालों ने उसकी पूरी समुचित चिकित्सक पूरी सेवाएं नहीं दी और जिसके कारण उनको मृत्यु प्राप्त हुई। उसके बाद हमें यह बताया गया कि साहब उन्हें मृत्यु आई है हार्ट अटैक से, जो भी विरोधाभासी है, चूँकि हमारे पास में ये रिपोर्ट है जिसके अंदर वो कोरोना पॉजिटिव थे, उसके बाद हाथ से काट के इस रिपोर्ट को उन्होंने नेगेटिव कर दी गई। तो ये सब चीज़ बहुत ज़्यादा संदेह को उत्पन्न करती है। इस संदर्भ में हम महा अपने कलेक्टर महोदय मनीष सिंह साहब से भी मिल चुके हैं, संभाग आयुक्त को भी हम ज्ञापन दे रहे हैं और विभिन्न स्तरों पर राज्यपाल और यहाँ तक हमको जाना पड़ा तो प्रधानमंत्री तक हम इस चीज़ को लेके जाएंगे।
तो आप देखते रहिए News29 India, एक देश सारे प्रदेश।